Hello friends, welcome back to my YouTube channel study and achieve. आज मैं आपके लिए एसएसटी के कुछ क्वेश्चंस लेकर आई हूँ और आपको पता है कि यूपी टेट बहुत दिल वाला है, वो कहीं से भी क्वेश्चन उठा के पूछ लेता है। तो आपका 91 क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता में घर किसके, किससे बनाए जाते थे? ईंट से, बाँस से, पत्थर से, लकड़ी से। तो किससे बनाए जाते थे? ईंटों से। क्वेश्चन नंबर 92, वैदिक युगीन सभा गाँव के व्यावसायिक लोगों की संस्था थी, राज दरबार होता था, मंत्री परिषद होता था या राज्य के समस्त लोगों की एक राष्ट्रीय सभा थी। तो उसका क्या राइट आंसर हो जाता था कि वैदिक युगीन सभा मंत्री परिषद थी। 93, महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन बना, कौन हुआ? गौशाल, मलिकनाथ, सुधर्मन, वज्र स्वामी। तो कौन हुआ था? सुधर्मन। 94, निम्न में से किसे उग्रसेन, उग्रसेन मतलब भयानक सेना का स्वामी कहा जाता है? महापद्मनंद, घनानंद, शिशुनाग, बिंबिसार। आप कमेंट में यह भी बता सकते हैं कि बिंबिसार किसका बेटा था। इसका राइट आंसर है महापद्म पद्मनंद। 95, चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी? शुद्धोदन, उमागुप्त, चाणक्य, शूद्रक। चाणक्य इसका राइट आंसर होगा। इन्होंने एक बुक भी बनाई है, चाणक्य नीति। 96, निम्न में से कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? हाथी गुम्फा, जूनागढ़, नानाघाट, नासिक। तो राइट आंसर है हाथी गुम्फा। 97, हर्ष के काल में भू राजस्व की सीमा थी। वन अपॉन टेन से one upon sixteen, one upon six से वन अपॉन टेन। तो राइट आंसर है वन अपॉन सिक्स से वन अपॉन टेन। 98, निम्न में से किस संगीत वाद्य को हिंदू मुस्लिम गान वादों का सबसे श्रेष्ठ मिश्रण माना गया है? वीणा, ढोलक, सारंगी, सितार। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? सितार। 99, महात्मा गांधी के प्रिय भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पराई जाने रे के रचयिता हैं नरसी नरसिंह मेहता, वल्लभाचार्य, कबीरदास, सूरदास। तो क्या है? नरसी या नरसिंह मेहता। मैंने कहा था ना ये कहीं से भी पूछ सकते हैं। देखिए हिंदी के क्वेश्चन आ गए। 100, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे?
हुमायूं, अकबर, जहांगीर, औरंगज़ेब। किस मुगल सेना में थे? औरंगज़ेब की मुगल सेना में हिंदू सेनापति बहुत ज़्यादा थे। 101 कानपुर के गदर का नेतृत्व किसने किया था? तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, नाना साहब। तो बेगम हजरत महल जो है वो लखनऊ में की थी और ये नाना साहब ने कानपुर में। सिलवासा राजधानी है दमन एवं दीव की, दादरा एवं नागर हवेली की, लक्षद्वीप की, अरुणाचल प्रदेश की। तो इसमें सिलवासा कहाँ पर, किस साइड में है ये आपको पता है? दादरा एवं नागर हवेली में। 103 केरल का कुट्टनाथ या कुट्टानादु प्रसिद्ध है। मीठे पानी की झील के लिए, भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र, एक प्रवाल द्वीप के लिए, भारत के सबसे पश्चिम में स्थित बिंदु के लिए। क्या राइट आंसर हो जाएगा? भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र। 104 सूची एक या सूची दो के साथ सुमेलित करना है। देखिए सूची दी हुई है आपकी नदी और सहायक नदी। पहले आप आराम से देख लीजिए। देखिए हम गंगा को किससे मिलाएँगे? सोन नदी। गोदावरी को मंजरा से, ये कृष्णा को भीमा से और यमुना बची तो क्या? केन। 105 भारत में सबसे बड़ा मिट्टी का वर्ग है लाल मिट्टी, काली मिट्टी, बलुई मिट्टी, कछारी मिट्टी। द राइट आंसर इज कछारी मिट्टी। 106 निम्न में से किसका सुमेल नहीं है? अनशन का लोहे तथा इस्पात, ड्रेआइट का ऑटोमोबाइल, चेल्याबिंस्क का पोत निर्माण, मिलान का रेशमी वस्त्र। अब या तो आपको इसमें ये पता हो कि किसका किसका है, तो एक आप ऑड वन चूज कर सकते हैं। क्या हो जाएगा? चेलियाबिंस्क का पोत निर्माण नहीं होता है। निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। पृथ्वी का आवर्तन, वायुदाब एवं हवा, महासागरीय जल का घनत्व, पृथ्वी का परिक्रमण। इनमें से कारक महासागरीय धाराओं को प्रभावित करती है। कौन सा कारक महासागरीय धाराओं को प्रभावित करता है? तो कौन सा करता है? वो तीनों करते हैं। 108 पृथ्वी के वायुमंडल में कितनी ऊंचाई तक गैसों का आवरण है? देखिए ज्योग्राफी से क्वेश्चन। 100 kilometre, 150, 200 and 300। The right answer is 300।
109 भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में भारी वर्षा कब होती है? गर्मियों में, वसंत ऋतु में, शीत या जाड़े में, इनमें से कोई नहीं, तो जाड़े में होती है। भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में होती है। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया। सी वी रमन ने, एच जे भाभा ने, एस चंद्रशेखर ने, हरविंद, हरगोविंद खुराना ने। तो क्या हो जाएँगे? एस चंद्रशेखर ने। निम्न चक्रवातों में से किसके भारत को, किसने भारत को प्रभावित नहीं किया था? Aila, Nargis, Thane, Neelam. The right answer is Nargis. कौन सी खनिज सूची अलोह धातुओं को दर्शाता है? निकेल, जस्ता, तांबा, एल्युमिनियम। निकेल, एल्युमिनियम, लोह अयस्क, जस्ता। तो राइट आंसर इज निकेल, जस्ता, तांबा, एल्युमिनियम। 113 उत्तर ध्रुवीय अनुवर्त प्रदेश मतलब टुंड्रा जो है वो कहाँ है? पतझड़ी वन, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, ठंडे रेगिस्तान, गर्म रेगिस्तान। तो राइट आंसर इज ठंडे रेगिस्तान। अब देखिए कथन वाला भी आता है आप में, केचुए खेती के लिए अच्छे नहीं हैं। अच्छा, और क्या तर्क दिया जा रहा है? केचुए मिट्टी को महीन कणों में परिवर्तित कर इसे नरम बना देते हैं। पहला तो बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि केचुए जो हैं वो खेती के लिए उनको मित्र माना जाता है, लेकिन ये तर्क जो दिया कि नरम बना देते हैं वो सही था। निम्न में से कौन घुमक्कड़ नहीं है? पिग्मी, कज्जाक, मसाई, लेप्स। तो राइट आंसर इज पिग्मी। 116 भारत एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बना। ये ध्यान दीजिएगा कि कब बना और कब से प्लानिंग चल रही थी, दोनों में, दोनों के सन में डिफरेंस होगा। तो इसमें कब बना था? 26 जनवरी 1950। निम्न में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है, मतलब सही है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय आर्टिकल 318, भारत का निर्वाचन आयोग आर्टिकल 324, संघीय लोक सेवा आयोग आर्टिकल 332 और महावित्त अनुच्छेद 351। निम्न में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? हमारे कौन से मौलिक कर्तव्य हैं? न्यायपालिका से कार्यपालिका पृथक्करण, हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना एवं महत्व प्रदान करना। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कौन करता है? विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य, जनता, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य या लोकसभा? विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। 120 संविधान की अनुसूची 6 कि इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा। तो राइट आंसर इज मणिपुर.
हरियाणा पंचायती राज बिल 2015 के अनुसार पंचायती राज इंस्टीट्यूशन चुनावों में उम्मीदवारों की न्यूनतम योग्यता का क्या निर्धारित किया गया है? उच्च माध्यमिक, मैट्रिक, कोई शैक्षिक योग्यता केवल 21 वर्ष या स्नातक। तो मैट्रिक, मैट्रिक मतलब टेंथ पास। भारत के संविधान के अंतर्गत कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाओं पर विचार किया जा सकता है? कोई नहीं, दो, तीन, चार। तो राइट आंसर इज तीन। निम्न में से मनुष्य के शरीर में कौन सी ग्रंथि वाहिनीहीन है? यकृत, पसीने की ग्रंथि, अंतःस्रावी या गुर्दा। तो राइट आंसर इज अंतःस्रावी। 124 मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? देखिए मैंने कहा था ना साइंस के क्वेश्चन आ गए, साइंस, कंप्यूटर, एसएसटी, पॉलिटिक्स सब कुछ आता है। एड्रिनल, थायराइड, पैंक्रियास, पिट्यूटरी। तो राइट आंसर क्या हो रहेगा आपका? तो राइट आंसर इज पिट्यूटरी। 125 इम्यूनोलॉजी का जनक कौन है? Robert Koch, Louis Pasteur, Edward Jenner, Landsteiner. क्या हो गया? Edward Jenner. दुधारू पशुओं की निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी संक्रमणीय है? फुट एवं माउथ रोग, anthrax, black quarter, cowpox. Right answer is ये चारों हैं जो संक्रमणीय है। डीपीटी का टीका निम्न में से किसे सुरक्षा हेतु दिया जाता है? Tetanus, polio, plague, TB, polio, diphtheria, diphtheria, कुकुर खांसी, टिटनेस, डिप्थीरिया, पोलियो, कुष्ठ रोग। राइट आंसर इज डिप्थीरिया, कुकुर खांसी, टिटनेस। बीएमडी परीक्षण किया जाता है पहचान करने के लिए, किसकी पहचान करने के लिए यह परीक्षण किया जाता है? डेंगू को, मलेरिया को, ऑस्टियोपोरोसिस को, एड्स को। तो राइट आंसर इज ऑस्टियोपोरोसिस को। नारियल का वृक्ष किस उम्र तक फल देता रहता है? पंद्रह से बीस वर्ष, पचास से साठ वर्ष, साठ से अस्सी वर्ष, सौ से एक सौ बीस वर्ष। तो कितने वर्ष तक देता रहता है? पचास से साठ वर्ष। वन हंड्रेड थर्टी किस फसल में वानस्पतिक प्रसारण हेतु रूट कटिंग प्रयोग में लाई जाती है? सेप्टपनवा, टमाटर, लीची, आलू। राइट इज सेप्टपनवा।
131 एक ट्रैक्टर का प्रयोग तभी आर्थिक होगा यदि इसमें प्रतिवर्ष प्रयोग किया गया जाए। 50 घंटे, 100 घंटे, 1000 घंटे और 10000 घंटे। तो कितने होंगे? 1000 घंटे। किसी ट्रैक्टर को आर्थिक रूप से कब तक प्रयोग किया जाए? पाँच वर्ष, दस वर्ष, पंद्रह वर्ष, बीस वर्ष। पंद्रह वर्ष तक। 133 हरित खाद के लिए उपयुक्त एक अफलीदार फसल कौन सा है? लोबिया, गाजर, ग्वार, सन। राइट आंसर इज लोबिया। टर्की किसकी नस्ल है? ये मुर्गी की नस्ल है या बत्तख की नस्ल है या हंस की नस्ल है या बकरी की नस्ल है? तो ये मुर्गी की नस्ल है, टर्की। भारत का सबसे बड़ा मत्स्य उत्पादक राज्य Gujarat, Kerala, Tamil Nadu, Paschim Bengal. The right answer is Paschim Bengal. उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान के स्वरूप में ए बी सी कथनों पर विचार कीजिए। या अपने वातावरण से लोगों का अध्ययन है या लोगों के संबंधों में उनके अंतर्निर्भरता का अध्ययन है या अतीत और वर्तमान के संबंधों का अध्ययन है। तो ये तीनों ही हैं। निम्न में से कौन सा ऐसा विषय है जो सामाजिक अध्ययन को विषय वस्तु प्रदान नहीं करता? नागरिक शास्त्र है, इतिहास है, भूगोल है, रसायन शास्त्र नहीं, केमिस्ट्री नहीं है, केमिस्ट्री साइंस में है। शिक्षा बिना बोझ के यह अनुवंशित करती है कि सामाजिक विज्ञानों में अधिगम को व्यवसायों के लिए प्रासंगिक कुशलताओं का विकास करना चाहिए, विकासात्मक मुद्दों को उद्घाटित करने के लिए ज्ञान मीमांसीय रूपरेखा का लगातार अनुपालन करना चाहिए, महत्वपूर्ण सूचनाओं के संदर्भ में राइट आंसर है सामाजिक राजनीतिक वस्तुस्थितियों का विश्लेषण करने हेतु संकल्पनाओं का विचार करना चाहिए। दृष्टिबाधित शिक्षार्थियों के लिए कार्य करते समय एक सामाजिक विज्ञान शिक्षण को किस प्रकार की शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अनुकूलन करना चाहिए? यथोचित विराम या पुनरावृत्ति के साथ स्पष्ट उच्चारण, मौखिक संकेतों द्वारा कल्पना के लिए अवसरों का उत्पन्न करना या कक्षा में चर्चा के दौरान। 140 शिक्षक को श्यामपट्ट पर लिखते समय कितने अंश के कोण पर खड़ा होकर लिखना चाहिए? 55 degree, 65 degree, 45 degree, 35 degree. Right answer is 45 degree में खड़े होकर श्यामपट्ट पर लिखना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतीक किसमें है? सफ़ेद आधार नारंगी केंद्र भाग, पीले आधार पर काला केंद्र भाग, हरे हल्के हरे आधार पर श्वेत केंद्र भाग या हल्के नीले आधार पर श्वेत केंद्र भाग। 142 द्रोणाचार्य पुरस्कार किस दिया जाता है? खेलकूद के उत्कृष्ट परीक्षण हेतु, औषधियों के सर्वोत्कृष्ट अनुसंधान हेतु, राष्ट्रीय छात्र सेना के सर्वश्रेष्ठ सैनिक हेतु, सर्वश्रेष्ठ पहलवान को। तो क्या किसमें दिया जाता है? खेलकूद के उत्कृष्ट प्रशिक्षण हेतु।
गेहूं के आधारीय बीज उत्पादन में पृथक्करण दूरी कितनी होती है? तीन मीटर, पाँच मीटर, दस मीटर, बीस metre. The right answer is तीन मीटर। 144 प्राथमिक चिकित्सा का सिद्धांत नहीं है। भीड़ को हटाना, रक्तस्राव को बंद करना, भीड़ इकट्ठा करना, कपड़े ढीले करना। तो क्या है भाई, हम भीड़ को हटाएंगे, रक्तस्राव को भी बंद करेंगे, कपड़े भी ढीले करेंगे, भीड़ इकट्ठा तो नहीं करेंगे। 145 पहली बार कहाँ पर ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया? Atlanta, Mexico, Athens, Sydney. Athens. सड़क पर चलने के लिए यातायात का मूल मंत्र क्या है? बोले, सुने, कहें, रुके, देखें, सुने एवं सोचें, रुके, बोलें, देखें एवं कहें। तो क्या हो जाएगा? रुके, देखें, सुने, सोचें, सोच समझ के सड़क पार करें या सड़क पर चलें। निम्न में से यातायात के नियमों से एक है, बहुत तेज गति में वाहन ना चलाएं, ये तो है। नशे की हालत में वाहन ना चलाएं, ये भी है। सीट बेल्ट एंड हेलमेट जैसे सुरक्षा साधनों का उपयोग करें, ये भी है। तो क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। 148 निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र सभा महासभा की समितियां हैं? राजनीतिक एवं सुरक्षा समिति, आर्थिक एवं वित्तीय, सामाजिक मानवीय सांस्कृतिक समिति, तो ये सभी हैं। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल है गेहूं, गन्ना, मक्का, धान। गेहूं। भारत बच्चों के स्वेटर के लिए ऊन का उपयोग किया जाता है। भारी, हल्का, मुलायम। क्या मुलायम ऊन का यूज़ किया जाता है। तो ओके, थैंक यू फ्रेंड्स, ये रहा आपका मॉडल टेस्ट ख़त्म हो गया। मैं और भी नए नए मॉडल टेस्ट लेकर आ रही हूँ आप लोग के लिए, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स तक। और अगर आपको कुछ भी डाउट है या कुछ भी कहना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं।